Hello friends, welcome to our channel complete study. पिछली वीडियो में हम 300 तक क्वेश्चन कर चुके थे, अब चलते हैं 301 पर। X के किस मान के लिए सात अंकों वाली संख्या अट्ठासी से विभाज्य है? अट्ठासी से विभाज्य है, इसका मतलब आठ से भी भाग होगी और ग्यारह से भी भाग होगी। ऐसे फैक्टर बनाने हैं जिसका एच सी एफ वन हो। ये सब पिछली वीडियो में हम पढ़ चुके हैं। तो संख्या हो जाएगी हमारी छः नौ एक तीन एक्स जीरो आठ। सबसे पहले हम चेक कर लेते हैं आठ से। देखो यहाँ पर वेरिएबल एक ही है तो इसको हम ऑप्शन से कर लेते हैं, आसानी रहेगी। अगर पहला ऑप्शन उठाए चार, एक्स की चार रख के देखते हैं पहले तो आठ से हो जाएगा क्या, तो चार जीरो आठ, आठ से भाग करेंगे तो हो जाएगा। ग्यारह से और चेक कर लेते हैं, कितना रखा हमने चार, तो छः नौ एक तीन चार जीरो आठ। ग्यारह से चेक करते हैं, छः और एक सात, सात और चार ग्यारह, ग्यारह और आठ उन्नीस, और यहाँ से आएगा नौ और तीन बारह, तो अंतर जीरो आना चाहिए था, ये ग्यारह का कोई मल्टीपल, तो यहाँ पर तो सात आएगा, यानी कि चार तो हमारा आंसर नहीं हो सकता। सेकंड उठाते हैं, दो रख के देखते हैं, तो यहाँ पर दो जीरो आठ रखें तो आठ से चेक करते हैं, आठ दूनी सोलह, चार बचेगा आठ छः के अड़तालीस, तो आठ से तो हो रहा है। ग्यारह से और चेक कर लेते हैं, छः नौ एक तीन और यहाँ पर दो जीरो आठ, ग्यारह से चेक करते हैं, छः और एक सात, सात और दो नौ, नौ और आठ सत्रह, माइनस नौ और तीन बारह, बारह रहेगा, यहाँ से भी अंतर कितना आएगा पाँच, तो ये भी नहीं हो सकता। सी ऑप्शन उठाते हैं आठ, आठ रखेंगे तो आठ से तो हो जाएगा, ग्यारह से चेक कर लेते हैं, छः नौ एक तीन आठ जीरो आठ, तो ये हो जाएगा छः और एक सात, सात और आठ पंद्रह, पंद्रह और आठ ये हो जाएगा तेईस, माइनस नौ और तीन बारह, यहाँ से होगा बारह, माइनस करेंगे तो यहाँ से आएगा कितना ग्यारह, और जीरो या ग्यारह आना चाहिए था, यानी कि आठ हमारा आंसर सही हो जाएगा तीन सौ एक में। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। एक्स के किस मान के लिए सात अंकीय संख्या निन्यानवे से विभाज्य है? तो निन्यानवे से भाग होती है, इसका मतलब नौ से भी होगी और ग्यारह से भी होगी। तो पहले हम चेक कर लेते हैं नौ से, नौ से आसानी रहती है, आठ चार तीन नौ एक्स पाँच तीन, डिजिट्स हम चेक करते हैं तो नौ को हटाते जाएंगे, नौ पाँच और चार नौ, बचा कितना आठ और तीन ग्यारह, ग्यारह और तीन चौदह, तो एक्स कितना रखूँ चार, चौदह और चार अठारह हो जाएगा, जो कि नौ से भाग हो जाएगा फिर। तो चार ऑप्शन में भी एक बार चेक कर लेते हैं ग्यारह से भी, तो आठ चार तीन नौ एक्स कितना रखना है चार, हम ग्यारह से चेक करते हैं, आठ और तीन ग्यारह, ग्यारह और चार पंद्रह, पंद्रह और तीन अठारह, यहाँ से चेक करेंगे चार और नौ तेरह, तेरह और पाँच अठारह, तो अंतर कितना आएगा जीरो का, यानी ग्यारह से डिवाइड हो जाएगा, तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन सौ तीन पर। स्टार के स्थान पर कि, कितना न्यूनतम मान रखा जाए कि संख्या आठ से विभाज्य हो जाए। तो लास्ट के तीन डिजिट रख लेते हैं, स्टार की जगह एक्स रख लेता हूँ, आठ से हमें चेक करना है, न्यूनतम मान रखना है, तो जीरो रख के देखें तो ये हो जाएगा आठ सात छप्पन, चार बचेगा नहीं होगा।
तो यहाँ पर अगर सात बचे तो हो सकता है, तो सात के लिए छः और सात तीन रखना पड़ेगा, एक्स तीन रखेंगे तो ये हो जाएगा आठ सात छप्पन, बचेगा सात, आठ नहीं में बहत्तर, तो ऑप्शन सी इसका आंसर हो जाएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। एन के किस मान के लिए कितना है चौंतीस एन एक पूर्ण घन होगा। तो घन आपको कम से कम दस तक तो याद होनी चाहिए। तो ये सात का क्यूब होता है तीन सौ तैंतालीस, तो एन कितना हो जाएगा three, option B. Question number तीन सौ पाँच, यदि संख्या संख्या देखिए में सौ पाँच एक्स चार संख्या आठ से पूरी तरह से विभाज्य है तो एक्स के स्थान पर सबसे छोटा पूर्णांक क्या होगा। तो लास्ट के तीन डिजिट उठाएंगे, आठ से चेक करेंगे, सबसे छोटा मान चेक करना, जीरो रख के देखो तो ये हो जाएगा आठ से के अड़तालीस, दो बचेगा आठ तिया चौबीस, तो जीरो पर हो जाएगा बिल्कुल, ऑप्शन डी। अब चलते हैं तीन सौ छः पर। संख्या दे रखी और स्टार को किस अंक से प्रतिस्थापित करना चाहिए ताकि वह ग्यारह से विभाज्य हो जाए। तो नौ चार मान लेते एक्स है यहाँ पर, दो तीन पाँच सात, ग्यारह से चेक करना है तो ये हो जाएगा नौ जमा में एक्स, नौ और तीन बारह, बारह और सात उन्नीस, तो उन्नीस जमा में एक्स, यहाँ से ऐड करेंगे तो चार और दो छः, छः और पाँच ग्यारह, तो इनका अंतर या तो जीरो आए या कोई ग्यारह का मल्टीपल आए, तो जीरो तो आ नहीं सकता, ग्यारह आ सकता है। तो बाईस में से ग्यारह माइनस करना पड़ेगा, तो एक्स कितना रखूँ तीन, उन्नीस और तीन बाईस हो जाएगा, माइनस करेंगे तो फिर ग्यारह बचेगा, तो ये हो जाएगा ऑप्शन ए। अब चलते हैं तीन सौ सात पर। वह सबसे बड़ा अंक भरे जो ग्यारह से भाज्य हो जाए फिर संख्या, तो मान लेते हैं यहाँ पर एक्स है बीच में, दो तीन छः नौ पाँच तीन, एक्स मान लेते हैं यहाँ पर आठ सात छः, ग्यारह से भाग हो जाती है संख्या, तो दो और छः आठ, आठ और पाँच तेरह, तेरह जमा में एक्स, तेरह और सात बीस, तो बीस जमा में एक्स आएगा यहाँ से, तीन और नौ बारह, बारह और तीन पंद्रह, पंद्रह और आठ तेईस, तेईस और छः उनतीस, तो इसको माइनस कर लेते हैं उनतीस में से, यहाँ से फिर जीरो आ जाएगा, तो एक्स कितना रखूँ नौ, उनतीस में से उनतीस माइनस करूँगा तो फिर जीरो आ जाएगा, यानी कि ऑप्शन सी। अब चलते हैं तीन सौ आठ पर। जब दो सौ को एक धन पूर्णांक x से विभाजित किया जाता है तो शेष आठ प्राप्त होता है, x के कितने मान हो सकते हैं। ऐसा क्वेश्चन मैंने कराया था रिमाइंडर थ्योरम जब कराया, क्या बोला कि संख्या है दो सौ, इसको हमें डिवाइड करना है x से और रिमाइंडर आना चाहिए आठ, तो यहाँ पर x के कितने मान हो सकते हैं। जब 200 को भाग करते हैं x से तो रिमाइंडर कितना बचता है आठ, यानी कि जिससे हमने भाग किया है वो क्या है आठ कम है 200 से, तो वो हो जाएगा एक सौ बानवे।
एक्स कितना हो जाएगा? एक सौ बानवे। एक सौ बानवे से भाग करेंगे दोस्तों को जब रिमाइंडर आठ बचेगा। अब एक्स एक सौ बानवे भी हो सकता है या कोई इसका फैक्टर भी हो सकता है। फैक्टर वही रहेगा जो आठ से बड़ा हो, क्योंकि आठ से छोटा कोई भी फैक्टर लोगे उसको फिर दो सौ से भाग करोगे तो रिमाइंडर आठ नहीं बचेगा। सबसे पहले हम फैक्टर निकाल लेते हैं। देखो एक से भाग करेंगे तो एक सौ बानवे आएगा, दो से भाग करेंगे तो दो में अट्ठारह बचेगा कितना, दो छिके बारह, तीन से भाग करेंगे तो तीन छिके अठारह और तीन चौके बारह, चार से भाग करेंगे चार चौके सोलह, तीन बचेगा चार अट्ठे बत्तीस, पाँच से होगा नहीं, छः से करेंगे छः तिया अठारह, छः दूनी बारह, सात से सात से नहीं होगा, आठ से कर लेते हैं, आठ दूनी सोलह बचेगा तीन, आठ चौका बत्तीस। फिर करें अगर नौ से, नौ से नहीं होगा, दस से, ग्यारह से, ग्यारह से भी नहीं होगा, बारह से करेंगे तो बारह से हो जाएगा, बारह एकम बारह बचेगा कितना, सात, बारह छिके बहत्तर, तेरह से करेंगे तो तेरह से भी हो जाएगा, तेरह एकम तेरह बचेगा कितना, तेरह से बात करेंगे छः, तेरह से तो नहीं होगा भाई, चौदह से चेक कर लेते हैं तो ये हो जाएगा, चौदह से भी नहीं होगा, पंद्रह सोलह, फिर तो रिपीट हो जाएगा, यानी कि यही हमारे फैक्टर रहेंगे। अब देखो एक तो हो नहीं सकता क्योंकि दोस्तों को जब एक से भाग करेंगे तो रिमाइंडर आठ नहीं बचेगा, दो भी नहीं हो सकता, तीन भी, चार भी, छः भी, आठ भी, यानी आठ से छोटे छोटे फैक्टर नहीं हो सकते। बाकी कितने बच जाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ बच जाएंगे, तो आठ इसका आंसर हो जाएगा। एक्स के आठ मान पॉसिबल हैं। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन सौ नौ पर। यदि सत्ताईस एन चार ग्यारह से विभाजित होता है तो एन का मान क्या होगा? सत्ताईस एन चार, सॉरी एन पहले चार बाद में, सत्ताईस एन चार, सत्ताईस ग्यारह से विभाजित है तो दो जमा में एन, यहाँ से सात और चार ग्यारह, तो इनका अंतर आना चाहिए जीरो, तो एन कितना रखूँ, नौ, नौ और दो ग्यारह हो जाएगा, फिर अंतर जीरो आएगा, यानी कि ऑप्शन सी। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। संख्या दे रखी है और ये ग्यारह से विभाजित करने के लिए खाली स्थान पर कौन सा अंक आना चाहिए। संख्या हो जाएगी दो सात पाँच, यहाँ पर एक्स मान लेते हैं, चार सात छः, ग्यारह से भाग होती है तो दो और पाँच सात, सात और चार ग्यारह, ग्यारह और छः सत्रह, यहाँ से ऐड करेंगे सात जमा में एक्स, सात और सात चौदह, तो चौदह जमा में एक्स, इनका अंतर जीरो आना चाहिए, तो एक्स कितना रखूँ, तीन, ऑप्शन डी। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन सौ ग्यारह पर। लैम्डा के किस मान के लिए व्यंजक x minus दो से विभाजित होगा, यानी कि संख्या है एक्स क्यूब प्लस में एक्स स्क्वायर माइनस में फाइव एक्स प्लस में लैम्डा। अगर ये डिवाइड होता है x minus two से एक्स माइनस टू से पूरा पूरा भाग हो जाता है, इसका मतलब ये इसका एक फैक्टर है। जब हम फैक्टर को जीरो के बराबर रखते हैं तो वैल्यू आएगी यहाँ से दो, यानी कि ये दो क्या है, इसका रूट है, रूट है या फिर इसको हम जीरो भी बोलते हैं। जब मैंने पॉलिनोमियल पढ़ाया तब बताया था कि रूट या जीरो वो वैल्यू होती है जिसको हम पॉलिनोमियल में रख दें तो पॉलिनोमियल जीरो हो जाए। तो इसको पॉलिनोमियल में रखो, यानी कि एक्स की वैल्यू दो रखो और फिर पॉलिनोमियल जीरो हो जाएगा। तो एक्स क्यूब यानी कि दो का क्यूब आठ प्लस में दो का <clears throat> स्क्वायर चार माइनस में दस प्लस में लैम्डा। अब ये दो रखने से पॉलिनोमियल जीरो हो जाना चाहिए था, तो यहाँ से ये हो जाएगा आठ और चार बारह, बारह में से दस माइनस करेंगे तो दो बचेगा, यानी कि लैम्डा बराबर माइनस का टू हो जाएगा, ऑप्शन बी। अब चलते हैं तीन सौ बारह पर। किसी कॉलेज में एक बटा पाँच लड़कियों और एक बटा आठ लड़कों ने एक सामाजिक शिविर में भाग लिया। कॉलेज में कुल कितने भाग छात्रों ने शिविर में भाग लिया था? या तो डायरेक्ट इसको जोड़ सकते हो, एक बटा पाँच जमा एक बटा आठ, तो ये हो जाएगा आठ और पाँच तेरह, नीचे आएगा आठ पंजे चालीस। या फिर ऐसे कर सकते हो, नीचे आठ है यहाँ पर और यहाँ पर है पाँच, तो इनका एलसीएम आ जाएगा चालीस। टोटल स्टूडेंट्स मान लेना चालीस है, और जिनमें लड़कियाँ यानी कि गर्ल्स कितनी हैं, इसका एक बटा पाँच यानी कि आठ लड़कियां हैं और एक बटा आठ हैं लड़के, तो ये हो जाएगा पाँच, तो लड़के हैं पाँच, इन्होंने हिस्सा लिया था। कितने स्टूडेंट्स ने हिस्सा लिया? तेरह ने। टोटल कितने थे? चालीस, तो ये इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। किसी संख्या का एक बटा पाँच उसी संख्या के एक बटा सात से दस अधिक है, वह संख्या क्या होगी? मान लेते हैं संख्या है एक्स और अधिक कौन है? संख्या का एक बटा पाँच अधिक है, यानी कि संख्या का एक बटा पाँच और संख्या का एक बटा सात, इनका अंतर कितना है? दस। ये लाइन आपको डायरेक्ट लिखनी आनी चाहिए, यहाँ से टाइम बचेगा। ऐसे समझ नहीं आता तो क्या करोगे, संख्या मानी थी एक्स, संख्या का एक बटा पाँच अधिक है, किससे अधिक है? संख्या के एक बटा सात से कितना? दस अधिक है। अब इसको अगर लेफ्ट से लेके आएंगे तो माइनस में हो जाएगा, यही लाइन हमने यहाँ पर लिखी थी, डायरेक्ट ऐसे लिखा करो। अब नीचे एलसीएम बनाएंगे तो आएगा पैंतीस, यहाँ से सात एक्स माइनस पाँच एक्स तो बचेगा दो एक्स बराबर दस, दो से कैंसिल करोगे तो पाँच एक्स बराबर कितना आ जाएगा? पैंतीस गुणा में पाँच, यानी कि पच्चीस का पाँच, दो पाँच थे पंद्रह और दो सत्रह, एक सौ पिचहत्तर, ऑप्शन सी। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। किसी संख्या का एक बटा नौ उस संख्या के एक बटा दस भाग से चार अधिक है, संख्या मान लेते हैं एक्स, तो एक बटा नौ हिस्सा अधिक है, यानी कि इनका अंतर कितना है? चार। एलसीएम लेंगे तो नब्बे आएगा, यहाँ से दस एक्स माइनस नौ एक्स तो एक एक्स बराबर चार के, तो एक्स कितना आ जाएगा? नौ चौके छत्तीस यानी कि तीन सौ साठ, ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर तीन सौ पंद्रह, एक सौ पच्चीस का फैक्टोरियल डिवाइड में बारह की पावर एन, एन के किस मान के लिए पूर्णतः विभाज्य है? अब यहाँ पर क्या बोला कि बारह की पावर एन, इसका मतलब क्या है कि बारह एन बार रिपीट हो रखा है, जितनी बार बारह रिपीट होगा वही हमारा आंसर होगा। लेकिन बारह क्या है यहाँ पर? कंपोजिट नंबर। और जब हमने फैक्टर सीखे थे तब बताया था कि किसी भी फैक्टोरियल में हमें कोई संख्या चेक करनी हो कि कितनी बार रिपीट हो रखी है, तो हम सिर्फ चेक कर पाते हैं प्राइम नंबर के लिए। तो बारह को हमें टुकड़ों में तोड़ना पड़ेगा।
अब आ जाए गुणनखंड बनाने पड़ेंगे इसके। तो ये हो जाएगा चार गुना में तीन, यानी कि दो की पावर दो गुणा में तीन, और इसकी पूरे की पावर है एन। तो तीन चेक कर लेते हैं कि 125 फैक्टोरियल में तीन कितनी बार आया है। तो कैसे चेक करते हैं, 125 को डिवाइड करेंगे तीन से, तो ये होगा तीन चौके बारह, तीन एकम तीन, फिर इकतालीस को भाग करेंगे तीन से, तेरह तिया उनतालीस, फिर तेरह को भाग करेंगे तीन से, तो तीन चौके बारह, चार को फिर से भाग करेंगे तीन से तो एक पर जाएगा। अब एक को तीन से भाग कर नहीं सकते, तो ये टोटल कितने हो जाएंगे, चार और एक पाँच और चार, तो तीन और एक चार और चार आठ और एक नौ, चार और एक पाँच, यानी कि फिफ्टी नाइन। अगर दो को चेक करेंगे तो फिफ्टी नाइन से ज़्यादा ही आएगा, तो हमें क्या लेना, कम ही लेना, यानी फिफ्टी नाइन इसका आंसर होगा, जो कि ऑप्शन में है नहीं, तो इसमें मिस प्रिंट है, यहाँ पर ये थर्टी नाइन नहीं होगा, यहाँ पर होगा ये फिफ्टी नाइन, इसको ठीक कर लेना। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यदि 126 किसी संख्या के सात बटा दो का नौ बटा चार है तो उस संख्या का सात बटा दो क्या होगा। मान लेते हैं संख्या x, फिर बोला किसी संख्या के सात बटा दो यानी x का सात बटा दो का, का मतलब गुणा होता है, का नौ बटा चार कितना है, एक सौ छब्बीस है। हमें क्या निकालना है, हमें संख्या नहीं निकालनी, हमें निकालना उस संख्या का सात बटा दो, संख्या थी x, इसका सात बटा दो हमें निकालना है, यानी ये वैल्यू हमें यहाँ से निकालनी है। तो नौ बटा चार यहाँ पर मल्टीप्लाई में है, राइट साइड जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा, यानी कि एक सौ छब्बीस, चार यहाँ पर डिवाइड में था तो इस साइड मल्टीप्लाई में और नौ यहाँ पर डिवाइड में, कैंसिल करेंगे तो ये हो जाएगा नौ एक कम नौ, तीन बचेगा नौ चौके छत्तीस, चौदह चौके छप्पन, तो फिफ्टी सिक्स इसका आंसर होगा ऑप्शन ए। अब चलते हैं तीन सौ सत्रह पर। एक खिलाड़ी पांच चक्कर की दौड़ में एक सही एक बटा चार चक्कर लगा लेता है, तो दौड़ का कितना भाग शेष है। एक सही एक बटा चार चक्कर लगा लेता है, इसका मतलब चार एक कम चार और एक पाँच बटा चार चक्कर लगा लेता है। चक्कर थे पाँच, लगा कितने लिए पाँच बटा चार, कितने बच जाएंगे इसमें से माइनस कर दो इसको, तो ये हो जाएगा चार पाँच बीस, बीस में से पाँच माइनस करेंगे पंद्रह, पंद्रह बटा चार। अब ये बाकी है ऑप्शन ए। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यदि दो सही एक बटा चार और एक सही दो बटा तीन के अंतर के तीन बटा चार भाग को तीन सही एक बटा चार के दो बटा तीन भाग में से घटाया जाए तो परिणाम क्या होगा। ध्यान से पढ़ना क्या बोल रहा है। पहले इनको हम फ्रैक्शन में लिख लेते हैं, मिक्स्ड फ्रैक्शन को सोल्व कर लेते हैं, यानी कि चार दूनी आठ और एक नौ बटा चार और तीन एक कम तीन और दो पाँच बटा तीन, इनके अंतर, इनका अंतर, ये अंतर कर दिया। उसके बाद अंतर के तीन बटा चार भाग को, तो अंतर इसके तीन बटा चार भाग को, तो इसको सोल्व करेंगे तो चार तीन बारह और एक तेरह बटा चार, तेरह बटा चार के दो बटा तीन भाग में से घटाया जाए, किसको घटाया जाए, इसको, यानी कि इसमें से इसको घटाना है। तो इसको सोल्व कर लेते हैं, यहाँ से कितना आएगा, दो से कैंसिल करेंगे दो, तो ये होगा तेरह बटा में दो तिया छः, माइनस में इसको सोल्व करेंगे तो नीचे कितना आएगा, तीन चौके बारह और ये होगा तीन में सत्ताईस, चार पाँच बीस, तो बचेगा सात, और इसका तीन बटा चार, तीन से कैंसिल करेंगे चार, यानी कि सात बटा सोलह आएगा यहाँ से।
अब यहाँ पर एलसीएम लेंगे तो एलसीएम कितना आ जाएगा यहाँ से, दो तो इसके अंदर है, तीन बचेगा, यानी कि अड़तालीस एलसीएम होगा। तो छः आठ अड़तालीस आठ, तेरह आठ कितना होगा एक सौ चार, माइनस में सोलह तेरह अड़तालीस, तो तीन तीन सत्ते इक्कीस, इक्कीस इसमें से माइनस करेंगे तो बचेगा तीन और ये आठ डिवाइड में अड़तालीस, तो तिरासी बटा अड़तालीस इसका आंसर होगा ऑप्शन डी। अब चलते हैं तीन सौ उन्नीस पर। भिन्न चार बटा सात का कौन सा भाग उसी में जोड़ा जाए कि योग एक सही एक बटा चौदह प्राप्त हो। तो क्या बोला कि भिन्न चार बटा सात है, इसका कौन सा भाग उसी में जोड़ा जाए, यानी कि चार बटा सात में ही जोड़ा जाए। तो चार बटा सात का कौन सा भाग, मान लेते हैं एक्स व भाग इसी में जोड़ा जाए, यानी कि भिन्न में, भिन्न थी चार बटा सात, इसी में जोड़ें तो कितना प्राप्त होना चाहिए, एक सही एक बटा चौदह, यानी कि चौदह एकम चौदह और एक पंद्रह बटा चौदह, इतना आना चाहिए। तो ये हो जाएगा फोर एक्स डिवाइड में सेवन, फोर बटा सेवन यहाँ पर प्लस में तो राइट साइड जाएगा तो माइनस में, यानी कि पंद्रह बटा चौदह माइनस में चार बटा सात, यहाँ पर भी चौदह बना लेते हैं ऊपर नीचे दो की मल्टीप्लाई, तो ये हो जाएगा आठ, पंद्रह में से आठ माइनस करेंगे तो बचेगा सात बटा चौदह। इसको सोल्व करेंगे, एक्स निकालना है तो इस साइड तो था सात बटा चौदह, यहाँ पर सात ऊपर चला जाएगा और चार नीचे आ जाएगा, सात से कैंसिल करेंगे दो, ये हो जाएगा सात डिवाइड में दो चौका आठ, तो सात बटा आठ इसका आंसर होगा ऑप्शन ए। अब चलते हैं तीन सौ बीस पर। एक पिचासी मीटर लंबाई की छड़ को दो भागों में विभाजित किया जाता है। यदि छड़ का पहला भाग दूसरे भाग का दो बटा तीन है तो बड़ा भाग कितना होगा, नीचे कितना है तीन, तो हम मान लेते हैं दूसरा भाग थ्री एक्स है ताकि आसानी से कैंसिल हो जाए। तो पहला भाग कितना हो जाएगा इसका दो बटा तीन, यानी कि पहला भाग हो जाएगा दो एक्स, और ये टोटल था पिचासी मीटर, तो पाँच एक्स बराबर पिचासी, एक्स बराबर सत्रह। पूछा क्या था बड़ा भाग, तो बड़ा भाग था थ्री एक्स, बड़ा भाग कितना हो जाएगा सत्रह तिया इक्यावन, fifty one metre, option D. अब चलते हैं तीन सौ इक्कीस पर। एक भिन्न के अंश तथा हर दोनों में दो जोड़ने से नौ बटा ग्यारह बन जाती है। यदि अंश तथा हर दोनों में तीन जोड़ दिया जाए तो वह पाँच बटा छः बन जाती है। भिन्न क्या होगी, तो भिन्न हमसे पूछी है, इसको ऑप्शन से कर लेते हैं, आसानी रहेगी। पहला ऑप्शन उठाते हैं सात बटा नौ, ये हमारी भिन्न थी। इसने बोला था पहले कि अंश तथा हर दोनों में दो जोड़ने पर, तो अंश में भी दो जोड़ दिया और हर में भी दो जोड़ दिया, कितना बन जाएगा ये नौ बटा ग्यारह, और इसने भी क्या बोला था नौ बटा ग्यारह बन जाती है। दूसरी कंडीशन चेक करते हैं, अंश और हर दोनों में तीन जोड़ दिया जाए, संख्या थी सॉरी भिन्न थी सात बटा नौ, अगर अंश में भी तीन जोड़ दें और हर में भी तीन जोड़ दें तो ये बन जाती है दस बटा बारह, कैंसिल करेंगे तो दो से हो जाएगी पाँच बटा छः, और इसने भी क्या बोला था पाँच बटा छः बन जाती है, यानी कि जो हमने ऑप्शन ए उठाया था ये सही था। अब चलते हैं तीन सौ बाईस पर।
एक भिन्न के अंश तथा हर प्रत्येक से एक घटाने पर भिन्न एक बटा तीन हो जाती है। वही भिन्न उसके अंश तथा हर प्रत्येक में एक जोड़ने पर एक बटा दो हो जाती है। तद अनुसार उस भिन्न के अंश तथा हर का योगफल कितना होगा? इसने क्या बोला है? इनका योगफल कितना होगा? तो इसको ऑप्शन से नहीं कर सकते। अब इसको बेसिक से करना पड़ेगा। बेसिक से कैसे करेंगे? मान लेते हैं जो हमारी फ्रैक्शन थी वो एक्स बटा वाई थी। फिर इसने बोला कि अंश तथा हर प्रत्येक में से एक घटाने पर, तो अंश में से भी एक घटा दिया, हर में से भी एक घटा दिया, तो भिन्न कितनी हो जाती है? एक बटा तीन। क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे इसकी, तो ये हो जाएगा three x minus three. One की मल्टीप्लाई करेंगे तो वाई माइनस में वन, तो ये हो जाएगा थ्री एक्स, वाई को इस साइड लेके आएंगे, यहाँ पर माइनस वन था, थ्री को इस साइड लेके आएंगे तो प्लस का, यानी कि प्लस का दो हो जाएगा। ये हो जाएगी हमारी पहली इक्वेशन। नेक्स्ट लाइन पढ़ते हैं, भिन्न तो हमारी थी एक्स बटा वाई ही। फिर बोला है उसके अंश तथा हर प्रत्येक में एक जोड़ दिया जाए, तो अंश में एक जोड़ दिया, हर में एक जोड़ दिया, तो भिन्न बन जाती है एक बटा दो। फिर क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे इसकी, तो ये हो जाएगा दो एक्स प्लस में दो बराबर में वाई प्लस में वन। दो एक्स वाई को इस साइड लेके आएंगे माइनस में, यहाँ पर प्लस का एक था, दो को इस साइड लेके जाएंगे तो माइनस का दो, यानी कि माइनस का एक बचेगा। ये हो जाएगी हमारी सेकंड इक्वेशन। यहाँ पर देखो, यहाँ पर भी माइनस वाई और यहाँ पर भी माइनस वाई, तो इनको माइनस कर लेते हैं दोनों इक्वेशन को। तो three x minus y is equal to two x minus y is equal to minus one. Second को माइनस करेंगे तो साइन चेंज हो जाएंगे, ये प्लस था तो माइनस, माइनस है तो प्लस और माइनस है तो प्लस। अब ये माइनस का वाई, ये प्लस का वाई कैंसिल हो जाएगा। तीन एक्स में से दो एक्स माइनस करेंगे, एक्स बचेगा और ये हो जाएगा तीन। तो एक्स कितना आया है? तीन। किसी भी इक्वेशन में पुट कर लो, यहाँ पर पुट कर लो एक्स थ्री, तो ये हो जाएगा तीन दूनी छः, छः माइनस वाई बराबर में माइनस वन। तो माइनस वाई को इस साइड लेके जाएंगे तो प्लस का और वन को इस साइड लेके आएंगे तो प्लस का, तो वाई कितना आ जाएगा सात। हमने भिन्न मानी थी एक्स बटा वाई, एक्स है तीन, वाई है सात, तो तीन बटा सात ये हमारी फ्रैक्शन हो जाएगी। पूछा है योग, तो सात और तीन दस, दस इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अब चलते हैं तीन सौ तेईस पर। यदि किसी भिन्न के हर में एक जोड़ दिया जाए तो वह एक बटा दो हो जाती है, यदि उसके अंश में एक जोड़ दिया जाए तो वह एक हो जाती है। भिन्न के अंश तथा हर का गुणनफल कितना होगा? इसको भी हम बाई ऑप्शन नहीं कर सकते, बेसिक से ही करना पड़ेगा। मान लेते हैं भिन्न हमारी एक्स बटा वाई है, पहले लाइन में बोला है भिन्न के हर में एक जोड़ दिया जाए, तो हर में एक जोड़ना यानी कि डिनोमीटर में, तो भिन्न कितनी हो जाती है एक बटा दो। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये होगा दो एक्स बराबर में वाई प्लस में वन, वाई को इस साइड लेके आएंगे तो दो एक्स माइनस में वाई बराबर में वन, ये हो जाएगी पहली इक्वेशन। फिर बोला है उसके अंश में एक जोड़ दिया जाए, तो फ्रैक्शन थी एक्स बटा वाई, अंश में एक जोड़ना है तो फ्रैक्शन हो जाती है एक के बराबर, यानी एक बटा एक क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं, एक्स प्लस में वन बराबर में वाई, तो ये हो जाएगा एक्स माइनस में वाई, वन को इस साइड लेके जाएंगे तो माइनस का, ये हो जाएगी सेकंड इक्वेशन। यहाँ पर भी माइनस वाई, यहाँ पर भी माइनस वाई, इसको माइनस कर लेते हैं।
क्योंकि एक वेरिएबल को हमें कैंसिल करना होता है। दो एक्स माइनस वाई बराबर में वन, एक्स माइनस में वाई बराबर में माइनस वन। यहाँ पर जो वाई है वो सेम है तो ऐसे तो कैंसिल होगा नहीं, तो माइनस करना पड़ेगा ताकि निशानी चेंज हो जाए और फिर कैंसिल कर सके। तो ये तो हो जाएगा कैंसिल, दो एक्स में से एक एक्स किया तो एक्स, एक्स बराबर दो आया यहाँ से, किसी भी इक्वेशन में इसको पुट कर लो, यहाँ पर रख देते हैं एक्स दो, तो दो माइनस वाई बराबर माइनस वन, तो वाई यहाँ से कितना हो जाएगा तीन। भिन्न मानी थी एक्स बटा वाई यानी कि दो बटा तीन हमारी फ्रैक्शन थी, पूछा है इसका गुणनफल, तो दो गुणा तीन कितना हो जाएगा छः, ऑप्शन ए। अब चलते हैं तीन सौ चौबीस पर। एक भिन्न एक बटा तीन हो जाती है जब उसके अंश तथा हर दोनों में से एक घटा दिया जाता है, वही भिन्न एक बटा दो हो जाती है जब अंश तथा हर में एक जोड़ दिया जाता है, तो भिन्न के अंश तथा हर का योग कितना होगा। तो इसको भी हमें बेसिक से करना पड़ेगा। भिन्न मान लेते हैं एक्स बटा वाई है, फिर क्या बोला अंश तथा हर दोनों में से एक घटाया जाए, तो इसमें से भी एक घटा देते हैं, इसमें से भी, तो भिन्न हो जाती है एक बटा तीन। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री एक्स माइनस थ्री बराबर वाई माइनस वन, तो थ्री एक्स वाई को इस साइड लेके आएंगे, थ्री को इस साइड लेके जाएंगे तो प्लस का यानी कि दो बचेगा। ये हो जाएगी पहली इक्वेशन। फिर बोला है भिन्न एक बटा दो हो जाती है जब अंश तथा हर में एक जोड़ दिया जाए, तो भिन्न थी एक्स बटा वाई, दोनों में हमने एक एक जोड़ दिया, तो ये हो जाती है एक बटा दो। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो दो एक्स प्लस में दो बराबर में वाई प्लस में वन, तो दो एक्स वाई को इस साइड लेके आएंगे, दो को इस साइड लेके जाएंगे तो माइनस का वन बचेगा। ये हो जाएगी सेकंड इक्वेशन। यहाँ पर माइनस का वाई, यहाँ पर भी माइनस का वाई है, दोनों को हम माइनस कर लेते हैं इक्वेशन को आपस में। ये दो के बराबर है, दो एक्स माइनस में वाई बराबर माइनस वन है। सेकंड को माइनस करेंगे तो निशानी चेंज, ये कैंसिल हो जाएगी, तीन एक्स में से दो एक्स गया तो एक्स बचेगा और ये हो जाएगा तीन के बराबर। यहाँ पर रख लेते हैं एक्स बराबर तीन, तो ये हो जाएगा छः माइनस वाई बराबर में माइनस वाई माइनस वन, तो वाई हो जाएगा यहाँ से सात। भिन्न हमने मानी थी एक्स बटा वाई यानी कि तीन बटा सात, पूछा क्या है योग, तो ये हो जाएगा तीन और सात दस यानी कि ऑप्शन ए। अब चलते हैं तीन सौ पच्चीस पर। एक धनात्मक भिन्न के अंश तथा हर का योग ग्यारह है, यदि अंश तथा हर दोनों में दो जोड़ दिया जाए तो भिन्न में एक बटा चौबीस की वृद्धि हो जाती है, तो भिन्न के अंश तथा हर का अंतर ज्ञात कीजिए। यहाँ पर इसने बोला कि एक बटा चौबीस की वृद्धि हो जाती है, ये बात आपको यहाँ से याद रखनी है। हम मान लेते हैं भिन्न हमारी एक्स बटा वाई, फिर बोला अंश हर का योग कितना है ग्यारह, यानी एक्स प्लस वाई कितना है ग्यारह है। कैसे सोल्व करोगे, बेसिक से सोल्व करोगे तो ज़्यादा कैलकुलेशन रहेगी क्योंकि वहाँ पर आगे चलकर क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी। बेसिक से करना चाहते हो ऐसे कर सकते हो। एक्स बराबर लिख लेना ग्यारह माइनस में वाई, अब फ्रैक्शन कितनी हो जाएगी हमारी ग्यारह माइनस वाई डिवाइड में वाई, और फिर आगे बोला है दो दो जोड़ दिया जाए तो एक बटा चौबीस की वृद्धि हो जाती है, यानी कि एक्स बटा वाई उसमें फिर एक बटा चौबीस इंक्रीज कर देना। तो ये तो हो जाएगा इसका बेसिक तरीका, ज़्यादा लंबा जाएगा।
इसको डायरेक्ट करना हो तो कैसे करेंगे? यहाँ पर इसने बोला है अंश और हर का जोड़ कितना है? ग्यारह। तो यहाँ पर हम संख्या अज्यूम कर लेते हैं, मान लेते हैं एक्स है वन तो वाई कितना हो जाएगा दस। अब इन दोनों का जोड़ कितना है ग्यारह, दो मानने तो ये कितना हो जाएगा नौ, तीन मानने तो हो जाएगा आठ, चार और सात हो सकता है, पाँच और छः हो सकता है, और छः और पाँच हो सकता है, यानी ये तो रिपीट ही हो जाएगी बाद में। तो फ्रैक्शन हमारी क्या बन जाएगी, एक बटा दस, दो बटा नौ, तीन बटा आठ, चार बटा सात, पाँच बटा छः। तो आप कहोगे कि हम ऐसे भी तो कर सकते हैं, दस बटा एक, नौ बटा दो, आठ बटा तीन, सात बटा चार और छः बटा पाँच। तो हम ऐसे नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते वो देखिए, अभी ऐसे हम नहीं कर सकते। फ्रैक्शन का एक कंसेप्ट होता है, जैसे फ्रैक्शन होती है न्यूमरेटर डिवाइड में डिनोमिनेटर। अगर न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से छोटा है तो कौन सी हो जाएगी उचित भिन्न। तो उचित भिन्न में जब हम दोनों में ही कुछ इंक्रीज करते हैं, एक्स की वृद्धि कर लेते हैं, तो ये संख्या बाद में क्या हो जाएगी हमारी, इंक्रीज हो जाएगी, इंक्रीज होगी। अगर यहाँ पर संख्या एन बटा डी यानी कि भिन्न ये है और न्यूमरेटर यहाँ पर डिनोमिनेटर से बड़ा हो और फिर हम इन दोनों में कुछ संख्या की वृद्धि करें, तो वृद्धि करने के बाद ये भिन्न हमारी छोटी हो जाती है, यानी कि ये डिक्रीज हो जाएगी। और इसने यहाँ पर बोला है कि जब हम दो जोड़ते हैं दोनों में तो भिन्न में एक बटा चौबीस की वृद्धि होती है। तो वृद्धि होती है तो क्या होना चाहिए, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से छोटा होना चाहिए, जो कि इसमें है एक दस से छोटा है, दो नौ से छोटा, तीन आठ से छोटा। लेकिन यहाँ पर क्या है, ये उल्टा केस हो जाएगा, न्यूमरेटर यहाँ पर बड़ा हो जाएगा, जब इसमें ऐड करोगे तो वो संख्या छोटी हो जाएगी। लेकिन इसने बोला एक बटा चौबीस की वृद्धि होती है, तो समझ गए होगे कि इसको हम क्यों नहीं ले सकते। कुछ भी एग्जाम्पल लेके यहाँ पर आप इसको प्रूव भी कर सकते हो। अब हम क्वेश्चन पर चलते हैं। इसने हमें क्या बोला था कि जब हम अंश और हर दोनों में दो जोड़ते हैं तो एक बटा चौबीस की वृद्धि हो जाती है। इसको पहले इरेज कर लेते हैं। पहले फ्रैक्शन उठाते हैं एक बटा दस, एक बटा दस है। जब हम अंश और हर दोनों में दो की वृद्धि करते हैं तो ये हो जाएगा तीन बटा बारह, तीन बटा बारह हो जाएगा। तो ये क्या है, जो हमारे तीन बटा बारह है, ये एक बटा दस से एक बटा चौबीस इंक्रीज हो जाना चाहिए, यानी कि तीन बटा बारह और एक बटा दस इनका अंतर कितना आना चाहिए, एक बटा चौबीस आना चाहिए। तो चेक कर लो, एलसीएम तो यहाँ से एक सौ बीस से चौबीस बन सकता है, तो चेक ही करना पड़ेगा। यहाँ पर एक सौ बीस नीचे हो जाएगा और ये हो जाएगा तीस, तीस में से बारह माइनस करेंगे तो अठारह, अठारह से सोलह करेंगे तो नौ साठ, यानी कि एक बटा चौबीस नहीं हो सकता, यानी ये हमारा आंसर नहीं होगा। सेकंड उठाते हैं, एक बटा दस तो नहीं हो सकता। दो बटा नौ उठाएँ, इसमें दो इंक्रीज करें, इसमें भी दो इंक्रीज करें, तो चार बटा कितना हो जाएगा, नौ और दो ग्यारह। अब इनका अंतर चार बटा ग्यारह और दो बटा नौ का अंतर कितना आना चाहिए, एक बटा चौबीस। तो नीचे कितना आएगा एलसीएम, निन्यानवे, निन्यानवे से चौबीस नहीं बन सकता, यानी भी ये भी आंसर नहीं हो सकता। तीन बटा आठ उठाएँ, तीन बटा आठ, दोनों में दो दो इंक्रीज कर दें अंश और हर में, तो ये हो जाएगा पाँच, आठ और दो दस। इनका एलसीएम लेंगे दस और आठ का तो अस्सी बनेगा, अस्सी से चौबीस नहीं बन सकता, यानी ये भी आंसर नहीं हो सकता। चार बटा सात उठाएँ, दोनों में दो दो की वृद्धि करें तो ये हो जाएगा चार और दो छः, सात और दो नौ, नौ और सात का एलसीएम तिरसठ, तिरसठ से चौबीस नहीं बन सकता, तो ये भी आंसर नहीं हो सकता, एक ही बच गया, यही हमारा आंसर होगा। चेक कर लेते हैं, पाँच बटा छः, दोनों में दो दो की वृद्धि करते हैं तो सात और छः और दो आठ। अब इनका एलसीएम लेंगे अड़तालीस आएगा, अड़तालीस से चौबीस बन सकता है। देखो सात बटा आठ ये पाँच बटा छः से एक बटा चौबीस ज़्यादा होनी चाहिए, यानी कि इनका अंतर कितना होना चाहिए, एक बटा चौबीस। चेक कर लेते हैं, एलसीएम निकालेंगे यहाँ से तो एलसीएम आएगा चौबीस और ये हो जाएगा आठ या चौबीस तीन, तीन सात इक्कीस, छः चौके चौबीस, चार पंजे बीस, कितना आएगा एक बटा चौबीस और एक बटा चौबीस ये थी। तो हमारा आंसर कितना हो जाएगा पाँच बटा छः। ये हमारी फ्रैक्शन है। पूछा क्या है इसने, तो भिन्न के अंश तथा हर का अंतर ज्ञात कीजिए। तो पाँच और छः में अंतर कितना है, एक का, तो ये हो जाएगा ऑप्शन सी। ये था इसका डायरेक्ट तरीका। मैंने बहुत से इसमें कंसेप्ट समझाए, जैसे फ्रैक्शन का कंसेप्ट समझाया, इसलिए इसमें टाइम ज़्यादा लग गया। अगर वो कंसेप्ट पता होता तो जल्दी सोल्व हो जाता। अब चलते हैं तीन सौ छब्बीस पर। बेसिक से करके देख लेना, बेसिक से समझ नहीं आए तो टेलीग्राम पर पूछ सकते हो। एक भिन्न का अंश उसके हर में हर से चार कम है, यदि अंश को दो से घटा दिया जाए और हर को एक से बढ़ा दिया जाए तो हर अंश का आठ गुना हो जाता है, भिन्न ज्ञात कीजिए। इसने बोला भिन्न का अंश उसके हर से चार कम है, तो यहाँ पर चेक करो अंश कितना कम है, पाँच, आंसर नहीं हो सकता। ये कितना कम है, चार हो सकता है। ये कितना कम है, चार हो सकता है। ये कितना कम है, पाँच, तो ये भी आंसर नहीं हो सकता। बाई ऑप्शन कर लेते, पहले उठाते हैं बी को, तीन बटा सात हमारी फ्रैक्शन थी। फिर बोले यदि अंश को दो से घटा दिया जाए, अंश में से दो घटा दिया और हर को एक से बढ़ा दिया जाए तो हर में एक बढ़ा दिया जाए, कितना हो जाएगा एक बटा आठ। तो हर अंश का आठ गुना हो जाता है, तो अंश जो वो हर का आठ गुना हो गया, बिल्कुल हो गया, सॉरी ऐसे होगा ये एक गुना में आठ, तो बी इसका आंसर हो जाएगा। अब चलते हैं तीन सौ सत्ताईस पर। एक भिन्न के अंश और हर में जब तीन जोड़ा जाता है तो चार बटा पाँच हो जाता है, और जब अंश और हर में दो घटाया जाता है तो एक बटा दो हो जाता है। भिन्न ज्ञात कीजिए। ऑप्शन से कर लेते हैं, पंद्रह बटा सोलह उठाएँ, पंद्रह बटा सोलह। इसने बोला है कि जब अंश और हर में तीन जोड़ दिया जाए तो दोनों में तीन तीन जोड़ देते हैं, कितना हो जाएगा अठारह बटा उन्नीस। तो उन्नीस से पाँच तो बन ही नहीं सकता, और सभी में नीचे सोलह है तो सोलह से तो उन्नीस नीचे बनेगा ही, और सोलह उन्नीस से फिर पाँच बन नहीं सकता, यानी इसको हम बाई ऑप्शन नहीं कर सकते। जो एक्स और वाई आएँगे ये खुद फ्रैक्शन में आएँगे, तभी ऑप्शन से सोल्व नहीं हो रहा। अभी देख लेते हैं इसको।
बेसिक से ही करना पड़ेगा इसको। मान लेते हैं फ्रैक्शन हमारी एक्स बटा वाई। तो इसने क्या बोला है कि जब हम अंश में और हर में तीन तीन जोड़ देते हैं तो संख्या कितनी हो जाती है, चार बटा पाँच। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, पाँच एक्स प्लस में पाँच तिया पंद्रह बराबर में चार वाई प्लस में चार तिया बारह। तो पाँच एक्स चार वाई को इस साइड लेके आएंगे माइनस में, पंद्रह को उस साइड लेके जाएंगे तो माइनस का तीन। ये हो जाएगी हमारी पहली इक्वेशन। फ्रैक्शन थी एक्स बटा वाई। फिर बोला है दोनों में से दो घटाया जाए तो अंश में से दो घटा दिया, हर में से दो घटा दिया। फ्रैक्शन हो जाती है एक बटा दो, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, दो एक्स माइनस में चार बराबर में वाई माइनस में दो। तो दो एक्स माइनस में वाई, चार को इस साइड लेके जाएंगे तो प्लस का यानी कि यहाँ से बचेगा दो। ये हो जाएगी सेकंड इक्वेशन। अब यहाँ पर y है और यहाँ पर फोर वाई है, तो एक इस, इस इक्वेशन को हम क्या करते हैं, चार से मल्टीप्लाई कर देते हैं क्योंकि एक वेरिएबल को हमें बराबर करना होता है। तो ये हो जाएगा फिर चार दूनी आठ और माइनस का चार वाई बराबर में आठ। अब यहाँ भी चार वाई है और यहाँ भी चार वाई है, लेकिन माइनस में दोनों तो माइनस करना पड़ेगा इक्वेशन को। पाँच एक्स माइनस में चार वाई बराबर में माइनस का तीन, आठ एक्स माइनस में चार वाई बराबर में आठ। सेकंड इक्वेशन को माइनस करना तो निशानी चेंज, ये हो जाएगा दोनों कैंसिल और यहाँ से बचेगा माइनस का तीन एक्स बराबर ये हो जाएगा माइनस का ग्यारह, माइनस से माइनस कैंसिल, एक्स होगा ग्यारह बटा तीन। अब इसको हम पुट कर देते हैं इस इक्वेशन में। एक्स कितना रखना है, ग्यारह बटा तीन, यानी कि ये हो जाएगा अट्ठासी बटा तीन माइनस में चार वाई बराबर में आठ। तो ये हो जाएगा अट्ठासी बटा तीन माइनस में आठ बराबर में चार वाई। एलसीएम लेंगे तो तीन आठ चौबीस, अट्ठासी में से चौबीस माइनस करना है तो आठ में से चार गया तो चार, आठ में से दो गया तो छः, चौंसठ बटा तीन बराबर में चार वाई, चार से कैंसिल करेंगे सोलह, यानी कि वाई यहाँ से कितना आएगा सोलह बटा में तीन। फ्रैक्शन मानी थी एक्स बटा वाई, तो एक्स है ग्यारह बटा तीन और वाई है सोलह बटा तीन, ये हमारी फ्रैक्शन हो जाएगी। और सोल्व करेंगे तो ग्यारह बटा तीन और नीचे था सोलह बटा तीन, तीन ऊपर चला जाएगा, तीन से तीन कैंसिल, ग्यारह बटा सोलह इसका आंसर होगा ऑप्शन सी। अब चलते हैं तीन सौ अट्ठाईस पर। एक भिन्न का हर उसके अंश से तीन अधिक है, यदि अंश में सात की वृद्धि कर दी जाए और हर में दो की कमी कर दी जाए तो परिणाम में दो प्राप्त होता है, तद अनुसार उस भिन्न के अंश तथा हर दोनों का योग कितना होगा। बेसिक से करना पड़ेगा, x बटा वाई मान लेते हैं फ्रैक्शन। इसने बोला है भिन्न का हर उसके अंश से तीन अधिक है, यानी कि कौन अधिक है, हर उसके अंश से, तो y कितना है x प्लस में थ्री। तो फ्रैक्शन हमारी हो जाएगी x, y की जगह लिखेंगे x प्लस में थ्री। फिर क्या बोला है, यदि अंश में हम सात की वृद्धि कर दें तो अंश कितना है x, इसमें सात की वृद्धि करेंगे तो ये कितना हो जाएगा सात की वृद्धि कर दी जाए और हर में दो की कमी, तो हर में दो की कमी करनी है तो ये परिणाम होगा दो। इसको सोल्व करेंगे x plus में सात और नीचे होगा x plus में वन बराबर में दो, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं x plus में seven is equal to two x plus में टू। एक्स को इस साइड लेके जाएंगे तो माइनस में यानी कि x बचेगा, दो को इस साइड लेके आएंगे तो माइनस में यानी कि पाँच बचेगा, तो x कितना है पाँच। तो फ्रैक्शन हमारी थी x बटा y, x है पाँच, y कितना हो जाएगा x plus में तीन यानी कि आठ। पूछा क्या है दोनों का योग यानी कि आठ और पाँच तेरह, ऑप्शन बी। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। एक संख्या के एक बटा पाँच भाग में चार जोड़ने पर वह उसी संख्या के एक बटा चार भाग में दस घटाने पर प्राप्त परिणाम के बराबर हो जाता है। संख्या मान लेते हैं x, तो संख्या का एक बटा पाँच भाग में चार जोड़ने पर कितना प्राप्त होता है, उसी संख्या के x संख्या मानी थी, इसके एक बटा चार में दस घटाने के इसके बराबर प्राप्त होता है। तो x बटा पाँच को राइट साइड लेके आएंगे तो माइनस में यानी कि x बटा चार माइनस में x बटा पाँच, दस यहाँ पर माइनस में है तो इस साइड आएगा तो प्लस में यानी कि ये हो जाएगा फोर्टीन। फोर्टीन बराबर यहाँ से सोल्व करेंगे तो एलसीएम आएगा बीस, ये होगा पाँच एक्स माइनस चार एक्स यानी कि एक्स, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा चौदह दूनी अट्ठाईस यानी कि दो सौ अस्सी। ये हमारी संख्या होगी ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर तीन सौ तीस, वह कौन सी संख्या है जिसके एक बटा पाँच भाग में चार की वृद्धि उसके एक बटा चार भाग में दस की कमी के बराबर हो जाती है। संख्या मान लेते हैं x, तो इसके एक बटा पाँच भाग में चार की वृद्धि और इस संख्या के एक बटा चार भाग में दस की कमी के ये दोनों बराबर हैं। तो ये अभी क्वेश्चन किया था पीछे दो सौ अस्सी इसका आंसर आया था। अब चलते हैं तीन सौ इकतीस पर। एक व्यक्ति अपनी आय का एक बटा चार भाग भोजन पर, दो बटा तीन भाग मकान के किराए पर तथा शेष आय का शेष आय जो छह सौ तीस रुपये है अन्य सामान पर खर्च करता है, तो उसके मकान का किराया ज्ञात कीजिए। मान लेते हैं इसकी इनकम थी एक्स रुपये। अब इसने अपनी इनकम का एक बटा चार भाग भोजन पर खर्च किया, तो भोजन पर कितना खर्च किया एक्स बटा चार, और अपनी आय का दो बटा तीन यानी कि एक्स का दो बटा तीन हो जाएगा दो एक्स बटा तीन, ये किया मकान के किराए पर, और शेष बचा छः सौ तीस रुपये। तो पहले देख लेते हैं कि ये कितना है टोटल, और यहाँ शेष बचा था छः सौ तीस, ये टोटल किसके बराबर है, ये पूरी इनकम है, इनकम थी एक्स रुपये, इसके बराबर हो जाएगा, सोल्व कर लो यहाँ से, तो एलसीएम लेंगे यहाँ से कितना आएगा चार तिया बारह, ये होगा तीन एक्स और ये होगा चार दूनी आठ, आठ और तीन ग्यारह एक्स जमा में छः सौ तीस बराबर में एक्स, तो ये हो जाएगा ग्यारह एक्स को इस साइड लेके आएंगे तो माइनस में यानी कि छः सौ तीस बराबर एक्स माइनस ग्यारह एक्स बटा बारह, तो यहाँ से बचेगा एक्स बटा बारह किसके बराबर है छः सौ तीस के।
एक्स कितना आ जाएगा? 630 गुणा में बारह, ये उसकी इनकम हो जाएगी। पूछा क्या है? उसके मकान का किराया ज्ञात कीजिए, तो ये इनकम है और उसने अपनी इनकम का दो बटा तीन भाग मकान पर खर्च किया था, तो ये इनकम है, इनकम का दो बटा तीन भाग खर्च किया था मकान के किराए पर, इसका दो बटा तीन निकाल लेंगे, तीन से कैंसिल करेंगे तो ये हो जाएगा तीन दूनी छः, तीन एक कम तीन और ये जीरो, तो ये हो जाएगा दो से मल्टीप्लाई करते हैं जीरो दो एक कम दो, दो दूनी चार, चार सौ बीस गुणा में बारह, तो जीरो बारह दूनी चौबीस, दो बारह चौके अड़तालीस और दो पचास, तो पाँच हज़ार चालीस खर्चा किया था ऑप्शन ए। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। एक व्यक्ति ने अपनी संपत्ति का एक बटा चार भाग अपनी पुत्री को दिया, एक बटा दो भाग अपने पुत्रों को दिया और एक बटा पाँच भाग दान दिया, तद अनुसार उसने कुल कितना भाग दे दिया। तो कुछ नहीं करना इसमें, तो सभी फ्रैक्शन को ऐड ही करना है। एक बटा चार भाग पुत्री को दिया था, एक बटा दो भाग पुत्रों को दिया था और एक बटा पाँच भाग दान दे दिया, तो कुल कितना भाग इसने दे दिया ये तो निकालना है। तो एलसीएम हो जाएगा यहाँ पर बीस, यहाँ से आएगा पाँच, ये होगा दस, ये होगा चार, कितना हो जाएगा उन्नीस बटा बीस, ऑप्शन बी। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन सौ तैंतीस पर। एक किसान एन गायों के एक समूह को अपने चार बेटों के बीच बांटता है। इस प्रकार प्रथम पुत्र को समूह की आधी गायें, देखो चार इसके पुत्र थे, ये पहला, ये दूसरा, ये तीसरा हो जाएगा और ये चौथा, टोटल गाय थी यहाँ पर एन। तो पहले पुत्र को समूह की आधी गाय यानी कि एन बाई टू, द्वितीय पुत्र को समूह की एक चौथाई गाय थी एन, इसका एक चौथा यानी कि एन बटा चार, इतनी गाय दूसरे पुत्र को दी, और तीसरे पुत्र को एक बटा पांच भाग यानी कि एन बटा पांच भाग दिया, और चौथे पुत्र को सात गाय दी, ये दी इसको सात गाय, और ये टोटल गाय कितनी थी एन थी, तो इनको सबको ऐड करो, एन के बराबर रखो। यहाँ से इन तीनों को सोल्व करेंगे तो एलसीएम कितना आएगा, पाँच सौ का बीस, बीस एलसीएम आएगा, यहाँ से दस यानी कि दस एन प्लस में पाँच एन प्लस में चार एन प्लस में सात बराबर में एन, ये हो जाएगा दस और ये नौ उन्नीस एन, तो सात बराबर एन माइनस में उन्नीस एन डिवाइड में बीस, यहाँ से बचेगा एन बटा बीस बराबर है सात के, तो एन यहाँ से कितना होगा एक सौ चालीस। किस ऑप्शन में है, ऑप्शन सी। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। एक भिन्न और उस भिन्न के व्युत्क्रम के चार गुना का योग तेरह बटा तीन है, वह भिन्न क्या होगी। भिन्न मान लेते हैं एक्स है, ये हमारी भिन्न हो जाएगी, इसका व्युत्क्रम तो एक बटा एक्स हो जाएगा, और फिर बोला व्युत्क्रम का चार गुना तो इसका चार गुना यानी कि चार बटा एक्स हो जाएगा, और इनका योग है तेरह बटा तीन। इसको सोल्व नहीं करेंगे, इसको सोल्व करेंगे तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी, टाइम ज़्यादा लगेगा, ऑप्शन की हेल्प ले सकते हैं। पहला ऑप्शन है चार बटा तीन, यहाँ पर रखो एक्स की जगह, तो चार बटा तीन, इसका व्युत्क्रम तीन बटा चार, इसका चार गुना और इनका योग होना चाहिए तेरह बटा तीन, चेक करके देख लो।
तो चार बटा तीन प्लस में चार तीन बारह बटा चार, एलसीएम यहाँ से आएगा तीन चौके बारह, चार चौके सोलह प्लस में बारह तिया छत्तीस, ये होगा छः और छः बारह, तीन और एक चार और एक पाँच बटा बारह, तीन से कैंसिल हो जाएगा, चार से हो जाएगा वैसे, चार तीन बारह और तेरह चौके बावन, यानी तेरह बटा तीन, और यही यहाँ से आना चाहिए था, तो जो हमने ए माना था ये ठीक था। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चौदह दो भिन्नों का गुणनफल, ये यहाँ पर मिस प्रिंट है, इसका तो कुछ काम ही नहीं है। तो दो भिन्नों का गुणनफल चौदह बटा पंद्रह है तथा उनका भागफल पैंतीस बटा चौबीस है, तो बड़ी भिन्न क्या होगी? भिन्न मान लेते हैं दो एक्स और वाई, ये दो भिन्न थी, या ऐसे मान सकते हो ए बटा बी ये हो जाएगी, सी बटा डी ये हो जाएगी, कुछ भी मान सकते हो आपकी मर्जी है। मान लेते हैं हम कि दो भिन्न है एक्स और वाई, तो दोनों का गुणनफल, इन दोनों का गुणनफल कितना है चौदह बटा पंद्रह, और उनका भागफल यानी कि एक्स डिवाइड में वाई, इनका भागफल कितना आया था पैंतीस बटा में चौबीस। तो बड़ी भिन्न कितनी होगी, एक्स और वाई हमें यहाँ से निकालनी है। तो पहले एक काम कर लेते हैं, यहाँ से अगर एक्स निकाले तो कितना हो जाएगा चौदह बटा पंद्रह, वाई नीचे आ जाएगा, ये एक्स हो जाएगा, एक्स यहाँ पर रख देंगे तो चौदह बटा में पंद्रह वाई डिवाइड में नीचे वाई है, यह है पैंतीस बटा चौबीस के बराबर। तो ये हो जाएगा, यहाँ से कैंसिल करें तो सात दूनी चौदह, सात पंजे पैंतीस, तीन पंजे पंद्रह, तीन आठे चौबीस, और फिर ये हो जाएगा यहाँ पर वाई स्क्वायर है, इस साइड जाएगा तो ऊपर चला जाएगा, और ये हो जाएगा दो बटा पाँच था इस साइड, आठ ऊपर चला जाएगा, पाँच नीचे आ जाएगा। ये वाई स्क्वायर है यानी कि ये है सोलह बटा पच्चीस, तो वाई निकालेंगे तो स्क्वायर रूट करना पड़ेगा, यानी वाई यहाँ से कितना आएगा चार बटा पाँच। एक्स और चेक कर लेते हैं, फिर पता लगेगा बड़ा तो कौन सा है। तो यहाँ पर वाई की वैल्यू रख दो एक्स में, चौदह बटा पंद्रह, वाई कितना है चार बटा पाँच, पाँच ऊपर चला जाएगा, पाँच तिया पंद्रह, दो से कैंसिल करेंगे ये होगा सात, यानी कि सात बटा छः। तो इनमें से बड़ा कौन है, दोनों में से चेक करो, चार बटा पाँच और सात बटा छः में बड़ा कौन है, छः चौके चौबीस, पाँच सात पैंतीस, यानी कि ये बड़ा है सात बटा छः। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी। इसका आंसर बुक में गलत दे रखा है, इसको ठीक कर लेना। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन सौ छत्तीस पर। दो अंकों की एक संख्या के अंकों का योग उस संख्या के एक बटा सात, उस संख्या का एक बटा सात है। इकाई अंक दहाई अंक से चार कम है। यदि अंकों को उल्टा करने पर प्राप्त संख्या को चार से सात से विभाजित किया जाता है तो शेषफल क्या हुआ? दो अंकों की एक संख्या मान लेते एक्स और एक्स वाई है, दो अंकों की ये संख्या, तो अंकों का योग, अंकों का योग कितना हो जाएगा एक्स प्लस में वाई। अंकों का योग उस संख्या के, संख्या को कैसे लिखते हैं टेन एक्स प्लस में वाई, उस संख्या के एक बटा सात यानी कि इसका एक बटा सात है ये अंकों का योग। फिर बोला है यदि इकाई अंक दहाई अंक से चार कम है, तो जो हमारा इकाई अंक है ये दहाई अंक से कितना कम है, चार कम है। एक इक्वेशन यहाँ से बनेगी, एक इक्वेशन यहाँ से बनेगी, सोल्व कर सकते हैं दोनों इक्वेशन को। तो ये तो हो जाएगा बेसिक। डायरेक्ट देखना हो तो यहाँ पर जो हमारा इकाई का अंक है ये दहाई के अंक से चार कम है, तो यहाँ पर हम संख्या अज्यूम कर लेते हैं। मान लेते हैं कि ये एक है तो ये पाँच होगा, ये दो है तो ये छः होगा, तीन है तो ये सात होगा, चार है तो ये आठ होगा, पाँच है तो ये नौ होगा। तो यही हो सकते हैं, छः मानेंगे तो ये दस हो जाएगा, लेकिन है एक डिजिट में, तो ये संख्या पॉसिबल है। आगे वाली कंडीशन पढ़ते हैं। इसने बोला है कि दोनों अंकों की एक संख्या के अंकों का योग, अंकों का योग कितना है छः। अब ये छः जो हमारी संख्या थी इक्यावन, इसका एक बटा सात के बराबर है, लेकिन इक्यावन तो सात से कैंसिल ही नहीं हो रहा, तो ये आंसर नहीं हो सकता। देखो बासठ भी कैंसिल नहीं हो सकता सात से, ये भी कैंसिल नहीं हो सकता, ये हो सकता है, इसको चेक करेंगे तो आठ और चार बारह, अंकों का योग बारह, संख्या थी चौरासी, इसका एक बटा सात होना चाहिए, तो बारह सात चौरासी होता है, बिल्कुल इसके बराबर है, तो संख्या कितनी हो जाएगी एट्टी फोर। पूछा क्या है, यदि अंकों को उल्टा करने पर, तो अंकों को उल्टा करेंगे तो अड़तालीस आएगा, और इसको भाग करना सात से, और रिमाइंडर बताना है, तो रिमाइंडर कितना आएगा, सात से के बयालीस बचेगा कितना छः, तो रिमाइंडर यहाँ से छः आएगा, ऑप्शन डी। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन सौ सैंतीस पर। सात बटा छः और एक बटा नौ के व्युत्क्रमों के योग का व्युत्क्रम क्या होगा। सबसे पहले सात बटा छः और एक बटा नौ के व्युत्क्रम, तो पहले इनका व्युत्क्रम करो, यानी कि इनको पलट दो, तो छः बटा सात हो जाएगा और ये हो जाएगा नौ बटा एक। फिर इनका योग करना है, तो इनका योग करो, नीचे एलसीएम सात आएगा और ये हो जाएगा छः नौ सत्ते तिरसठ, तिरसठ और छः तो उनहत्तर, ये इनका योग आएगा। अब योग का व्युत्क्रम तो सात बटा उनहत्तर, ये हमारा आंसर होगा, ऑप्शन बी। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन सौ अड़तीस पर। तीन भिन्नों का योग दो सही ग्यारह बटा चौबीस है। सबसे बड़ी भिन्न जो सबसे छोटी भिन्न से भाग देने पर सात बटा छः प्राप्त होती है, जो मध्य भिन्न से एक बटा तीन भिन्न एक बटा तीन बड़ी है, तो लघुत्तम भिन्न क्या होगी। तीन भिन्न हमें यहाँ पर दे रखी है, मान लेते हैं एक्स, वाई और ये जेड है। इन तीनों का योग कितना है, दो सही ग्यारह बटा चौबीस, यानी कि चौबीस दूनी अड़तालीस और एक उनचास और दस उनसठ बटा चौबीस, ये इनका योग है उनसठ बटा चौबीस। फिर बोला है सबसे बड़ी भिन्न को सबसे छोटी भिन्न से भाग देने पर, तो हम मान लेते हैं यहाँ पर जेड सबसे बड़ा है, यहाँ पर मान लेते हैं कि जेड जो भिन्न हमारी वो सबसे बड़ी है, फिर वाई बड़ी है और सबसे छोटी एक्स है, ये हमने मान लिया है। तो बोला क्या था कि सबसे बड़ी भिन्न को सबसे छोटे भिन्न से भाग देने पर, यानी कि जेड को जब हम एक्स से भाग देंगे तो कितना मिलेगा, सात बटा छः मिलेगा। जो मध्य भिन्न से, जो मतलब सात बटा छः, तो जो हमारी सात बटा छः है ये मध्य भिन्न से, मध्य भिन्न वाई थी, तो मध्य भिन्न से एक बटा तीन बड़ी है, तो इससे एक बटा तीन कौन है ये, सात बटा छः, तो वाई कितना हो जाएगा, सात बटा छः माइनस में एक बटा तीन, यहाँ पर भी छः बना लेते हैं तो ये हो जाएगा सात में से दो माइनस करेंगे पाँच बटा छः, ये है पाँच बटा छः।
वाई हो जाएगा पाँच बटा छः। पूछा क्या है, लघुत्तम भिन्न क्या होगी, यानी कि छोटी भिन्न हमें निकालनी। छोटी भिन्न कौन थी, एक्स। तो इन दोनों को भी हम, ये तो एक्स लिखेंगे, ये एक्स थी हमारी, जेड को भी एक्स के फॉर्म में लिख लेते हैं। तो जेड को एक्स के फॉर्म में लिखेंगे तो ये हो जाएगा जेड बराबर, यहाँ पर लिख लेते हैं जेड बराबर सात एक्स बटा छः, एक्स की मल्टीप्लाई कर दी उस साइड, तो जेड कितना है सात एक्स बटा में छः, और इनका योग था उनसठ बटा चौबीस। क्वेश्चन में कुछ बचा ही नहीं है, सिर्फ इनको ऐड करना है, तो इनको ऐड कर लेते हैं। यहाँ भी छः बनाएंगे, ऊपर नीचे छः की मल्टीप्लाई, तो छः एक्स और सात एक्स कितना होगा, तेरह एक्स बटा छः बराबर में उनसठ बटा चौबीस, पाँच बटा छः कोई साइड लेके आएंगे तो माइनस में, ऊपर नीचे चार की मल्टीप्लाई, तो ये हो जाएगा उनसठ माइनस बीस यानी कि उनतालीस बटा चौबीस। तो तेरह से कैंसिल कर लेते हैं, देखो तेरह एक्स बटा छः किसके बराबर है, उनतालीस बटा चौबीस के, तो तेरह तिया उनतालीस, छः चौके चौबीस, तो एक्स कितना आ जाएगा तीन बटा चार, ऑप्शन बी। अब चलते हैं तीन सौ उनतालीस पर। एक भिन्न का छः गुणा उस भिन्न के व्युत्क्रम के सात गुना से ग्यारह बड़ा है, तो बड़ा कौन है उसका छः गुना, भिन्न मान लेते हैं हमारी एक्स है, तो भिन्न का छः गुना उस भिन्न के व्युत्क्रम के, भिन्न हो जाएगा एक एक्स थी तो इसका व्युत्क्रम एक बटा एक्स, और इसका सात गुना कितना बड़ा था इससे, ये छः एक्स ग्यारह बड़ा था, तो इन दोनों का अंतर कितना है ग्यारह। देखो एक भिन्न का छः गुना उस भिन्न के व्युत्क्रम के सात गुना से, उस भिन्न का व्युत्क्रम का सात गुना ये हो गया, इससे ग्यारह बड़ा था यानी कि इनका अंतर ग्यारह है। अब इसको सोल्व नहीं करेंगे, इससे बेसिक से नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पर क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी, उसमें टाइम लगेगा, ऑप्शन से कर सकते हैं। इसने बोला वह भिन्न क्या है, तो पहला ऑप्शन उठाते हैं पाँच बटा तीन, एक्स कितना है ये पाँच बटा तीन, इसका छः गुना था, और माइनस में भिन्न का व्युत्क्रम यानी कि ये हो जाएगा तीन बटा पाँच और इसका सात गुना, इनका अंतर आना चाहिए ग्यारह। तो चेक कर लेते हैं क्या अंतर ग्यारह आता है, तो ये हो जाएगा तीन गुना में दो, तो ये होगा दस, दस माइनस में ये इक्कीस बटा पाँच, तो पचास इक्कीस यानी कि ग्यारह तो यहाँ से नहीं आएगा। सेकंड उठाते हैं सात बटा तीन, सात बटा तीन इसका छः गुना और माइनस में इसका व्युत्क्रम तो तीन बटा सात और इसका सात गुना, इनका अंतर ग्यारह आना चाहिए। चेक कर लेते हैं, तीन गुना में तीन से कैंसिल करेंगे तो दो, दो सत्ते चौदह माइनस में तीन सत्ते सात से सात कैंसिल तीन, चौदह में से तीन माइनस करेंगे ग्यारह, तो ग्यारह ही आना चाहिए था, यानी कि सात बटा तीन इसका आंसर हो जाएगा। अब चलते हैं तीन सौ चालीस पर। एक भिन्न अपने व्युत्क्रम से नौ बटा बीस से अधिक है, अपने एक भिन्न अपने व्युत्क्रम से नौ बटा बीस से अधिक है तो वह भिन्न क्या होगी। भिन्न मान लेते हैं एक्स, तो x माइनस में एक बटा एक्स, इनका अंतर कितना है नौ बटा बीस, इसका मतलब ये है जैसे कि भिन्न x है ये अपने व्युत्क्रम से नौ बटा बीस अधिक है, इसका मतलब यही है। तो एक बटा एक्स को ऐसा लेके आओगे तो माइनस में, तो यही लाइन रहेगी। ऑप्शन से कर लेते हैं। अब भिन्न उठाते पहले पाँच बटा चार, तो पाँच बटा चार ये एक्स है और फिर ये हो जाएगा चार बटा पाँच और इनका अंतर नौ बटा बीस आना चाहिए। चेक कर लेते हैं तो ये हो जाएगा पच्चीस और ये हो जाएगा सोलह, तो नौ आएगा और यहाँ से ये बीस, बिल्कुल नौ बटा बीस आ जाएगा यहाँ से, तो ऑप्शन ए इसका आंसर हो जाएगा। अब चलते हैं तीन सौ इकतालीस पर। एक भिन्न अपने व्युत्क्रम के दुगने से सात बटा पंद्रह अधिक है, यानी कि भिन्न मान लेते हैं एक्स, इसका व्युत्क्रम एक बटा एक्स और इसका दुगना, तो इनका अंतर कितना है सात बटा पंद्रह। अब ऑप्शन उठाते हैं, पहला ऑप्शन तीन बटा पाँच, यानी कि ये एक्स है जो हमारी भिन्न है वो, तो तीन बटा पाँच इसका व्युत्क्रम पाँच बटा तीन और इसका दुगना, इनका अंतर आना चाहिए सात बटा पंद्रह। चेक कर लेते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई सॉरी एलसीएम लेके करेंगे तो नीचे तो पंद्रह और यहाँ से नौ और ये हो जाएगा दस, दस पंजे पचास, तो ये तो नेगेटिव में आएगा, यानी कि ये तो आंसर हो ही नहीं सकता। अब चेक करते हैं हम पाँच बटा तीन को, तो पाँच बटा तीन को चेक करेंगे तो पाँच बटा तीन इसको पलट देंगे तो हो जाएगा तीन बटा पाँच, इसका दुगना, इनका अंतर सात बटा पंद्रह आना चाहिए। एलसीएम आएगा पंद्रह, ये होगा पच्चीस माइनस में तीन दूनी छः, छः तिया अठारह, यहाँ से आएगा सात बटा पंद्रह और यही आना चाहिए था, यानी जो बी माना था ये ठीक था। अब चलते हैं तीन सौ बयालीस पर। दो सही एक बटा दो, तीन सही एक बटा तीन, चार सही एक बटा चार और पाँच सही एक बटा पाँच के योग में ऐसी कौन सी भिन्न जोड़ा जाए कि प्राप्त संख्या एक पूर्ण संख्या हो जाए। तो ये क्वेश्चन तो रिपीट है, पिछली वीडियो में इसको शायद किया था। देखो दो तो एक पूर्ण संख्या है, इसको हटाओ, तीन को भी हटाओ, चार को भी और पाँच को भी, इनको वैसे सोल्व करोगे तो भिन्न वैसे बड़ी बन जाएगी, तो इतना टाइम वेस्ट करना। तो एक बटा दो प्लस में एक बटा तीन प्लस में एक बटा चार प्लस में एक बटा पाँच, इसमें हम क्या जोड़ें, क्या जोड़ें कि एक पूर्ण संख्या हो जाए। तो मान लेते हैं ये वन हो जाएगा, तो इनको एलसीएम से सोल्व करते हैं। एलसीएम आएगा यहाँ से पाँच चौका बीस, बीस तिया साठ, तो ये हो जाएगा तीस, ये हो जाएगा बीस, पंद्रह चौका साठ, बारह पंजे साठ। इसमें क्या ऐड करें, पूर्ण संख्या हो जाए। तो तीस और बीस पचास, साठ, सत्तर, सतहत्तर, सतहत्तर बटा साठ, इसको और सोल्व करेंगे तो ये बचाएगा एक और फिर बचेगा सत्रह बटा साठ। तो ये तो वैसे ही क्या है पूर्ण संख्या, इसको हटाओ तो सत्रह बटा साठ, इसमें हम क्या जोड़ें कि ये एक पूर्ण संख्या हो जाए। तो ये संख्या हमें निकालनी, मान लेते हैं एक्स हमने जोड़ा तो एक माइनस में सत्रह बटा साठ कितना हो जाएगा, साठ में से सत्रह माइनस करेंगे तो ये होगा तैतालीस, तैतालीस बटा साठ, इसमें जोड़ना होगा ऑप्शन डी। अब चलते हैं तीन सौ तैंतालीस पर।
एक स्कूल ग्रुप एक जैसी तीन बसें भाड़े पर लेता है और चार बटा पाँच सीटें घेरता है। एक बटा चार यात्रियों के चले जाने के बाद शेष यात्री केवल दो बसें इस्तेमाल करते हैं। अब दो बसों में घेरी गई सीटों की भिन्न क्या होगी? यहाँ पर नीचे हमें दे रखा पाँच, तो हम मान लेंगे सीटों की संख्या कोई पाँच का मल्टीपल। तीन बसें थी, ये पहली बस, ये दूसरी बस और ये तीसरी बस, तो पाँच का मल्टीपल मान लेते हैं पचास। चाहो तो सौ भी मान सकते हो, दस भी मान सकते हो, आपकी मर्जी है। पचास मानना आसान रहता है, आसानी से कैंसिल हो जाएगी। तो ये तो थी हमारी टोटल सीटें बसों में। फिर क्या बोला है कि चार बटा पाँच सीटें घेरते हैं, तो पचास का चार बटा पाँच कितना हो जाएगा? चालीस, यानी कि चालीस सीटों पर ही जो यात्री हैं वो बैठे थे। तो टोटल यात्री कितने हैं? एक सौ बीस, सीट थी एक सौ पचास टोटल। फिर क्या बोला है, एक बटा चार यात्रियों के चले जाने के बाद शेष यात्री, तो एक बटा बीस, सॉरी एक सौ बीस टोटल यात्री थे, एक बटा चार चले गए, बचे कितने? तीन बटा चार। तो ये हो जाएगा तीस तिया नब्बे, यानी कि यात्री कितने बचे हैं? नब्बे यात्री अब बचे हैं। तो जो बचे यात्री हैं वो अब दो बसों में घेरी गई सीटों, सॉरी यहाँ पर चले जाने के बाद शेष यात्री केवल दो बसें इस्तेमाल करते हैं, यानी कि जो अब नब्बे यात्री हैं ये सिर्फ दो बसों में बैठेंगे। मान लेते हैं इन दो बसों में बैठेंगे। कितने यात्री हैं? नब्बे, और यहाँ पर सीटें कितनी थी टोटल? सौ, तो नब्बे बटा सौ भिन्न निकालनी थी टोटल से, तो जीरो से जीरो कैंसिल करेंगे तो नौ बटा दस इसका आंसर हो जाएगा, जो कि है ऑप्शन डी। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। एक व्यक्ति एक किताब का दो बटा पाँच पहले दिन पढ़ता है, वह दूसरे दिन पहले दिन की तुलना में एक बटा तीन भाग पृष्ठ अधिक पढ़ता है। यदि तीसरे दिन के लिए पंद्रह पृष्ठ बचे हों तो किताब में कुल कितने पृष्ठ हैं? पहले दिन कितना पढ़ता है? दो बटा पाँच भाग, तो इसका दो बटा पाँच भाग पहले दिन पढ़ता है। फिर अगले दिन क्या करता है? पहले दिन की तुलना में एक बटा तीन भाग अधिक पढ़ता है, यानी कि दो बटा पाँच तो पढ़ता ही है, और अधिक कितना पढ़ता है? जो पहले दिन दो बटा पाँच पढ़ा था इसका एक बटा तीन अधिक हो जाएगा, इसमें हमने इसको जोड़ दिया। पहले दिन पढ़ा दो बटा पाँच भाग और दूसरे दिन दो बटा पाँच का एक बटा तीन भाग अधिक, यानी कि दो बटा पाँच में इसको जोड़ना होगा। और तीसरे दिन इसने पढ़ा, सॉरी तीसरे दिन के लिए कितने बचे थे? पंद्रह पेज बच गए थे। इसको बाद में देखते हैं, पंद्रह पेज बच गए थे तीसरे दिन के लिए। तो पहले इनको जोड़ लेते हैं कि ये भिन्न में कितनी है। तो दो बटा पाँच प्लस में ये होगा दो बटा पाँच प्लस में दो और पाँच दिया पंद्रह, तो एलसीएम कितना आएगा यहाँ से? पंद्रह, तीन तीन दूनी छः, यहाँ से भी छः और यहाँ से दो, तो छः और छः बारह और दो चौदह बटा पंद्रह भाग उसने दो दिनों में पढ़ लिया था। तो बचेगा कितना? एक बटा पंद्रह भाग बचा, और ये किसके बराबर है? पंद्रह पेज के बराबर है। तो एक कंप्लीट चीज़ होती है, यानी कि पंद्रह गुणा पंद्रह कितने होंगे? दो सौ पच्चीस पेज टोटल थे, जो कि है ऑप्शन सी। अब चलते हैं तीन सौ पैंतालीस पर। एक कार्यालय में एक सौ आठ मेजें और एक सौ बीस कुर्सियां हैं, यानी कि टेबल तो हैं एक सौ आठ और चेयर हैं एक सौ बत्तीस।
उनमें यदि एक बटा छः मेजें और एक बटा चार कुर्सियाँ टूट जाएं तो उस कार्यालय में प्रत्येक को मेज और एक कुर्सी की आवश्यकता अनुसार कितने लोग कार्य कर सकते हैं? जो मेज थे वो एक बटा छः टूट गए तो बचेंगे कितने? पाँच बटा छः। इसका पाँच बटा छः निकालेंगे तो छः से कैंसिल करेंगे, छः एक कम छः, चार छः आठ अड़तालीस, तो अठारह पंजे नब्बे, तो नब्बे टेबल अब बच गए हैं। और कुर्सियों में एक बटा चार कुर्सियां टूट गई थी तो बचेंगी कितनी? तीन बटा चार। चार से कैंसिल करेंगे, चार तीन बारह, चार तीन बारह, तो ये हो जाएगा निन्यानवे। चेयर कितनी बची है? निन्यानवे। फिर बोला था कि प्रत्येक को मेज और एक कुर्सी की आवश्यकता अनुसार, यानी कि जितने भी कर्मचारी हैं उनको एक तो मेज मिलनी चाहिए और एक ही कुर्सी मिलनी चाहिए। तो फिर ऐसे कितने लोग कार्य कर सकते हैं? तो ऐसे करेंगे नब्बे, कि नब्बे लोगों के पास टेबल भी होगी और चेयर भी होगी। निन्यानवे नहीं कर सकते क्योंकि निन्यानवे चेयर तो है लेकिन निन्यानवे टेबल नहीं है, तो सभी के पास दोनों ही एक एक होनी चाहिए। तो नब्बे इसका आंसर हो जाएगा। अब चलते हैं तीन सौ छियालीस पर। ए बी सी तथा डी ने साठ रुपये की कीमत का एक उपहार खरीदा। उसके लिए ए ने दूसरे की आधी, बी ने दूसरों की एक बटा तीन, सी ने दूसरों की एक बटा चार कीमत अदा की। तद अनुसार डी ने कुल कितनी कीमत अदा की? ए जमा में बी जमा में सी जमा में डी मिलकर साठ रुपए की कीमत का एक उपहार खरीदा। फिर बोला ए ने दूसरों की आधी, यानी कि ए ने दूसरों की, तो दूसरे कौन बच जाएंगे इसके अलावा? बी जमा सी जमा डी, तो इनकी आधी कीमत की खरीदी, यानी कि टू ए किसके बराबर होगा? B plus C plus D को। अगर इस इक्वेशन को मैं इसमें पुट कर दूं, यानी कि B plus C plus D की जगह क्या लिख दूं? टू ए, तो टू ए और एक ए कितना हो जाएगा? थ्री ए, तो थ्री ए बराबर है सिक्सटी के, तो ए बराबर कितना हो जाएगा? ट्वेंटी के। आगे पढ़ते हैं, बी ने दूसरों की एक बटा तीन, तो बी ने दूसरों की, दूसरे कौन बच जाएंगे इसके अलावा? A plus C plus D, इनकी एक बटा तीन यानी कि थ्री बी किसके बराबर होगी? A plus C plus D. तो A plus C plus D की जगह यहाँ पर देखो ए सी और डी की जगह मैं रख देता हूँ थ्री बी, तो थ्री बी और एक बी यानी कि हो जाएगा फोर बी, फोर बी बराबर सिक्सटी, तो बी बराबर कितना हो जाएगा? पंद्रह, पंद्रह चौके साठ होता है, तो बी की वैल्यू भी यहाँ से आ गई। आगे पढ़ते हैं, सी ने दूसरों की, तो सी ने दूसरे, सी के अलावा बच जाएंगे A plus B plus D, इनकी एक बटा चार की यानी कि चार सी बराबर A plus B plus D. तो A plus B plus D की वैल्यू मैं इस इक्वेशन में रख दूं तो ये कितना हो जाएगा? चार सी और एक सी पाँच सी, तो पाँच सी बराबर साठ यानी कि सी बराबर बारह, यहाँ से सी भी निकल कर आ गया है। अब ए बी सी तीनों की इक्वेशन, जो तीनों की वैल्यू है यहाँ पर रख देते हैं इस इक्वेशन में, तो ये हो जाएगा बीस तीस, चालीस और सात सैंतालीस, तो सैंतालीस प्लस में डी बराबर है साठ, तो डी बराबर साठ माइनस सैंतालीस यानी कि तेरह, ऑप्शन बी। अब चलते हैं तीन सौ सैंतालीस पर। राम ने अपनी मृत्यु के पश्चात अपनी संपत्ति का एक बटा तीन भाग अपनी विधवा पत्नी के नाम छोड़ा और शेष संपत्ति का तीन बटा पाँच भाग अपनी पुत्री के नाम छोड़ा और शेष संपत्ति पुत्र को दी। यदि पुत्र को चौसठ सौ रुपये मिले तो राम की मूल संपत्ति कितनी थी? यहाँ पर देखो तीन बटा पाँच है और यहाँ पर नीचे पाँच है और यहाँ पर तीन है, तो इसका मल्टीपल मान लेते हैं, कोई मान लेते हैं कि उसकी संपत्ति थी पंद्रह एक्स टोटल थी ये, तो अपनी संपत्ति का एक बटा तीन भाग अपनी पत्नी के नाम, तो इसका एक बटा तीन कितना हो जाएगा पाँच एक्स, तो पाँच एक्स अपनी पत्नी के नाम कर दिया। और शेष संपत्ति का, शेष संपत्ति कितनी बचेगी दस एक्स, अब शेष संपत्ति का तीन बटा पाँच, तो ये कितना हो जाएगा दो, दो तिया छः, नहीं छः एक्स, ये किसके नाम की इसने अपनी पुत्री के, तो डॉटर के नाम ये कर दी। और शेष संपत्ति पुत्र को दी, तो शेष संपत्ति कितनी बचेगी पाँच और छः ग्यारह, ग्यारह यहाँ पर इसने बांट दी है, बची कितनी चार एक्स, तो अपने पुत्र को दी इसने चार एक्स, और चार एक्स की वैल्यू हमें दे रखी है चौसठ सौ के बराबर, तो एक्स यहाँ से कितना आ जाएगा, देखो चार एक्स बराबर है चौसठ सौ के, हमें क्या निकालना था मूल संपत्ति, तो मूल संपत्ति तो हमने पंद्रह एक्स माननी है, तो पंद्रह एक्स की वैल्यू निकालनी, सिमेट्री लगा लेते हैं, ये इसका सोलह सौ मल्टीपल है, तो पंद्रह का भी हम सोलह सौ मल्टीपल निकाल लेंगे, तो दो जीरो पंद्रह और सोलह की मल्टीपल है दो सौ पच्चीस और पंद्रह दो सौ चालीस, यानी कि ये हो जाएगा चौबीस हज़ार, ऑप्शन सी। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तंजीम ने अपने वेतन का एक बटा पाँच भाग अपने दोस्तों पर खर्च किया, आवास पर वेतन का एक बटा दस भाग खर्च किया और वेतन का एक बटा चार भाग बचत पर लगा दिया, मगर अठारह सौ रुपये उसने अपने बटुए में छोड़ दिए। तो बताइए उसने आवास और बचत पर कुल कितना व्यय किया। यहाँ पर देखो नीचे पाँच है, यहाँ पर है दस और यहाँ पर है चार, इसका एलसीएम निकाल लेते हैं, तो यहाँ से एलसीएम कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा पाँच इसके अंदर है, दो इसके अंदर है, तो दस गुणा में दो, तो बीस इसका एलसीएम हो जाएगा। तो मान लेते हैं उसका वेतन था बीस एक्स, तो अपने वेतन का एक बटा पाँच भाग दोस्तों पर खर्च किया, एक बटा पाँच कितना हो जाएगा चार एक्स, ये दोस्तों पर खर्च किया, और अपने वेतन का एक बटा दस, तो ये कितना हो जाएगा दो एक्स, ये भाग उसने किया आवास पर खर्च, और वेतन का एक बटा चार यानी कि पाँच एक्स, ये खर्च किया उसने बचत पर लगा दिया, तो ये कितना हो जाएगा चार और दो छः, छः और पाँच ग्यारह एक्स, तो ग्यारह एक्स उसने कहीं ना कहीं लगा दिया, तो बचा कितना उसके पास था बीस एक्स, ग्यारह एक्स खर्च कर दिया, नौ एक्स बचा। और इसने फिर बोला है अठारह सौ रुपये बटुए में रखे, यानी नौ एक्स की वैल्यू कितनी है अठारह सौ, संपत्ति कितनी थी बीस एक्स, तो टोटल की वैल्यू निकाल लेते हैं, सिमेट्री लगाएंगे तो ये इसका दो सौ मल्टीपल है, तो बीस एक्स का दो सौ मल्टीपल निकालेंगे तो ये हो जाएगा दो दूनी चार यानी कि तीन जीरो, चार हज़ार उसकी संपत्ति यानी कि वेतन था।
पूछा क्या हमसे, तो बताइए उसने आवास और बचत पर कुल कितना व्यय किया। तो आवास पे उसने किया था अपने वेतन का एक बटा दस, तो चार हजार का एक बटा दस उसने किया था आवास पर खर्च, और वेतन का एक बटा चार यानी कि चार हजार का एक बटा चार ये किया उसने वेतन पर खर्च। तो कुल कितना खर्च किया उसने निकाल लेते हैं, चार सौ यहाँ से और ये हजार, तो ये हो जाएगा कितना चौदह सौ, ऑप्शन बी। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। एक व्यक्ति अपनी आय का एक बटा तीन भोजन पर, अपनी आय का दो बटा पाँच मकान किराए पर और अपनी आय का एक बटा पाँच कपड़ों पर व्यय करता है। यदि उसके पास अभी भी चार सौ रुपये शेष बचे हैं तो उसकी आय कितनी होगी। नीचे देखो तीन है, यहाँ पर है पाँच और यहाँ पर है चार, इनका एलसीएम निकाल लो तो कितना आ जाएगा पंद्रह। तो मान लेते हैं उसकी आय थी पंद्रह एक्स, या एक्स भी मान सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पंद्रह एक्स मान लिया तो फिर फ्रैक्शन में नहीं रहेगा। तो अपनी आय का एक बटा तीन भाग भोजन पर, इसका एक बटा तीन भाग कितना हो जाएगा पाँच एक्स, ये उसने किया भोजन पर खर्च। आय का दो बटा पाँच, इसका दो बटा पाँच निकालेंगे तो तीन दूनी छः यानी कि छः एक्स आएगा। ये मकान के किराए पर खर्च किया एक बटा पाँच, इसका एक बटा पाँच तीन एक्स यानी कि तीन एक्स उसने कपड़ों पर व्यय किया। तो कुल कितना खर्चा हो जाएगा पाँच और छः ग्यारह, ग्यारह और तीन चौदह एक्स, तो टोटल चौदह एक्स उसने खर्च कर दिया। आय थी पंद्रह एक्स, बचे कितनी उसकी आय एक्स बच गई, और यही वैल्यू उसने दी है चार सौ के बराबर, तो ये उसकी आय हो जाएगी। एक्स बराबर चार सौ निकालना क्या था उसकी आय, तो उसकी आय हमने मानी थी पंद्रह एक्स, तो पंद्रह एक्स की वैल्यू निकालनी है, पंद्रह से मल्टीप्लाई करेंगे पंद्रह चौके साठ यानी कि छः हज़ार उसकी आय थी, ऑप्शन सी। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। एक कक्षा में छात्रों का तीन बटा पाँच लड़कियां हैं और शेष लड़के हैं। यदि लड़कियों का दो बटा नौ और लड़कों के एक बटा चार छात्र उपस्थित हैं तो कुल विद्यार्थियों की संख्या का कितना भाग उपस्थित है। नीचे दे रखा है पाँच, तीन बटा पाँच, तो मान लेते हैं कि टोटल स्टूडेंट्स, टोटल स्टूडेंट्स हम मान लेते हैं पाँच का मल्टीपल कोई पचास मान लेते हैं। तो अब इसका तीन बटा पाँच, इसका तीन बटा पाँच हो जाएगा तीस, और ये कौन है लड़कियां, और शेष लड़के, तो शेष हो जाएंगे बीस। और फिर बोला लड़कियों का दो बटा पाँच भाग और लड़कों का एक बटा चार भाग अनुपस्थित थे, और पूछा उपस्थित, तो तीस का तीन दो बटा नौ क्या है एब्सेंट, तो प्रेजेंट कितने होंगे सात बटा नौ, और एक बटा चार भाग लड़कों का एब्सेंट था तो प्रेजेंट होगा तीन बटा चार। तो ये भाग हमें निकालना है कुल विद्यार्थियों की संख्या का, तो नीचे हम कुल विद्यार्थी भी लिख देंगे। पहले इसको सोल्व कर लेते हैं, तीन से कैंसिल करेंगे तो तीन यानी कि सत्तर बटा तीन इतनी लड़कियां प्रेजेंट थी और पाँच पाँच या पंद्रह इतने लड़के प्रेजेंट थे, तो टोटल हो जाएंगे पंद्रह तिया पैंतालीस, पैंतालीस और सत्तर एक सौ पंद्रह, एक सौ पंद्रह बटा तीन ये प्रेजेंट थे। ये टोटल के कितने हैं, टोटल थे पचास, तो नीचे आ जाएगा पचास, कैंसिल कर लेते हैं पाँच से, नीचे होगा दस, पाँच दूनी दस, पाँच तिया पंद्रह, तो ये होगा तेईस बटा तीस, ऑप्शन ए। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर किसी क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो।